गुलाबी शहर jaipur के मध्य में प्रतिष्ठित hawa mahal स्थित है। हवाओं के महल के रूप में जाना जाता है। राजपूत वास्तुकला की यह उत्कृष्ट कृति शहर की शाही विरासत का एक प्रमाण है और भारत के सबसे विशिष्ट स्थलों में से एक है। hawa mahal का निर्माण 1799 में jaipur के संस्थापक महाराजा सवाई जय सिंह के पोते महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने किया था। खेतड़ी महल के डिजाइन से प्रेरित होकर महल को प्रसिद्ध वास्तुकार लालचंद उस्ताद द्वारा डिजाइन किया गया था। इसे मूल रूप से शाही घराने की महिलाओं को बिना देखे सड़क उत्सव मनाने की अनुमति देने के लिए बनाया गया था, जो उस अवधि के दौरान अपनाई जाने वाली सख्त पर्दा प्रणाली के अनुरूप थी। hawa mahal की सबसे बड़ी खासियत इसकी पिरामिडनुमा आकृति और इसके नौ सौ तिरपन छोटी खिड़कियां हैं। इसे jaipur के पुराने शहर की प्रचलित वास्तुकला के अनुरूप लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से बनाया गया है। इसका अग्रभाग मोर की पूंछ की नकल करता हुआ पांच मंजिला ऊंचा खड़ा है, फिर भी इमारत का पिछला भाग केवल एक कमरे की गहराई का है। महल को शाही महिलाओं को बाहरी दुनिया से बचाने के लिए एक ऊंची दीवार के रूप में बनाया गया है। hawa mahal की पांच मंजिलों में से प्रत्येक का एक अनोखा नाम है। शरद मंदिर भूतल, जहां शरद ऋतु उत्सव होता था। रतन मंदिर दूसरी मंजिल, जिसका नाम इसकी दीवारों पर लगे कांच के काम के कारण पड़ा। विचित्र मंदिर तीसरी मंजिल, जहां राजा ने अपने निजी पलों में समय बिताया था। प्रकाश मंदिर चौथी मंजिल, जिसके दोनों ओर खुली छतें हैं। हवा मंदिर सबसे ऊपरी मंजिल, जहां से jaipur शहर का नजारा देखा जा सकता है। कोई सीढ़ियां कहानियों को नहीं जोड़ती, इसके बजाय रैंप मौजूद हैं जिनका इस्तेमाल शाही महिलाएं करती थीं। असंख्य खिड़कियां केवल सजावटी नहीं हैं, वे एक कार्यात्मक उद्देश्य की पूर्ति करते हैं। खिड़कियों की जाली डिजाइन के कारण महल में ठंडी हवा आती थी, जिससे ये गर्मी के महीनों के दौरान भी हवादार और ठंडा रहता था। वास्तुशिल्प की इसी विशेषता के कारण महल का नाम हवाओं का महल पड़ा। वास्तुकला शैली राजपूत और मुगल प्रभावों का मिश्रण है, जो इसे भारतीय इतिहास का एक प्रतीकात्मक सम्मिलन बनाती है। hawa mahal न केवल बाहर से एक वास्तुशिल्प चमत्कार है, बल्कि अंदर से एक समृद्ध अनुभव भी प्रदान करता है। पर्यटक हलचल भरे शहर और इसके जंतर मंतर और सिटी पैलेस जैसे स्थलों का मनोरम दृश्य देखने के लिए स्मारक पर चढ़ सकते हैं। जटिल नक्काशीदार खिड़कियां, मेहराब और दरवाजे अतीत की शाही जीवनशैली की झलक दिखाते हैं। अंदर एक छोटा संग्रहालय है जिसमें शाही परिवार से संबंधित कलाकृतियां हैं। ये प्रदर्शन rajasthan के योद्धा वंश, राजपूतों के समृद्ध इतिहास और संस्कृति की जानकारी प्रदान करते हैं। hawa mahal न केवल ऐतिहासिक और स्थापत्य महत्व की इमारत है, बल्कि jaipur के सांस्कृतिक परिवेश में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये स्थानीय त्योहारों के दौरान केंद्रीय आकर्षणों में से एक है और राष्ट्रीय छुट्टियों के दौरान इसे रोशन किया जाता है, जिससे ये देखने लायक हो जाता है।
200 वर्ष से अधिक पुरानी संरचना होने के कारण hawa mahal में प्राकृतिक और मानव प्रेरित कारकों के कारण टूट फूट देखी गई है। इस विरासत को संरक्षित करने के लिए सरकार द्वारा नियमित जीर्णोद्धार कार्य किए जाते हैं। ये सुनिश्चित करने के लिए एक ठोस प्रयास किया गया है कि कोई भी जीर्णोद्धार स्मारक की मौलिकता को बरकरार रखे। hawa mahal jaipur की समृद्ध विरासत का एक स्थायी प्रतीक है। इतिहास, संस्कृति और वास्तुकला का मिश्रण ये भारतीय राजघराने के बीते युग में एक खिड़की प्रदान करता है। चाहे आप वास्तुकला के प्रति उत्साही हो, इतिहास के शौकीन हो या सिर्फ नए अनुभव चाहने वाले यात्री हो, palace of winds एक मंत्रमुग्ध अनुभव का वादा करता है। जैसे ही आप इसके शानदार मुखौटे के सामने खड़े होते हैं या इसकी खिड़कियों से बाहर नीचे की हलचल भरी सड़कों को देखते हैं, आप एक ऐसी दुनिया में पहुंच जाते हैं जहां इतिहास और सुंदरता एक दूसरे से सहज रूप से जुड़े हुए हैं।